आप स्क्रीन पर देख रहे हैं शाला प्रवेश ऐप, काफ़ी महत्वपूर्ण ऐप है जिसमें शिक्षा विभाग में जो शाला त्यागी छात्र हैं या फिर अप्रवेशी छात्र हैं या फिर नवप्रवेशी छात्र हैं, इनका सर्वे शिक्षकों के द्वारा किया जाता है और इनकी जो जानकारियां हैं वो शाला प्रवेश ऐप के माध्यम से दर्ज की जाती है शिक्षकों के द्वारा। आइए देखते हैं कि जो शाला प्रवेश ऐप है इसे कैसे इंस्टॉल करना है और इसमें सर्वे कैसे करना है। तीन प्रकार के जो छात्र हैं जिसमें शाला त्यागी, अप्रवेशी और नवप्रवेशी, तीनों प्रकार के छात्रों की जो जानकारी है इसी ऐप की सहायता से दर्ज की जाती है। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि इसे इंस्टॉल कैसे करना है। तो इंस्टॉल आप बहुत ही आसानी से प्ले स्टोर से आप कर सकते हैं। इसके लिए प्ले स्टोर आपको ओपन करना है और इसमें आपको सर्च करना है शाला प्रवेश grah sampark. केवल इतना टाइप करके आप सर्च करेंगे तो काफ़ी सारे ऑप्शन इसमें आ जाएंगे, जिसमें आप देख सकते हैं कि एम शिक्षा मित्र से ही कनेक्टेड शाला प्रवेश ऐप दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। चूंकि हमने इंस्टॉल कर लिया है तो यहाँ पर ओपन लिखा हुआ आ रहा है। यदि आपने इंस्टॉल नहीं किया है तब यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, जिसे आपको इंस्टॉल पर क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना है। जब आप इंस्टॉल कर लेंगे तो कुछ इस प्रकार का आइकॉन इस ऐप का बनके आ जाएगा, जिसे आपको ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद एरो पर क्लिक करें। जैसे ही आप एरो पर क्लिक करेंगे तो इसमें लॉगिन पेज आ जाएगा, जहां आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड फिल करके लॉगिन करना है। अब user name password education portal का जो भी आपका यूज़र नेम पासवर्ड हो वो यूज़र नेम पासवर्ड आपको यहाँ पर फिल करना होगा। यूज़र नेम में आपका यूनिक आईडी रहता है और पासवर्ड में जो भी आपका एजुकेशन पोर्टल का पासवर्ड हो इसे फिल करना है और इसके उपरांत लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो थोड़ी प्रोसेस हो जाएगी और इस ऐप में हम लॉगिन कर लेंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि grah sampark, grah sampark की जानकारी देखें और हाल ही में आपके द्वारा किए गए grah sampark, तीन ऑप्शन दिए गए हैं। तो पहला जो ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करके हम जो सर्वे कार्य है वो करेंगे। और सेकंड जो ऑप्शन इसमें दिया गया है कि grah sampark की जो जानकारी, जो आपने grah sampark किया है इसकी जानकारी इसमें आप देख पाएंगे। और वर्तमान में जो आपने कॉन्टैक्ट किया है, जो सर्वे किया है, इसकी जानकारी थर्ड ऑप्शन से भी चेक कर सकते हैं। आइए देखते हैं कि सर्वे कैसे करना है। तो सर्वे करने के लिए जो पहला ऑप्शन दिया गया है grah sampark करें, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पहला ही ऑप्शन आएगा कि सूची के अनुसार छात्र का प्रकार चुनें। अब यहाँ पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो तीन ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। पहला रहेगा nav praveshi का, इससे हम कक्षा एक में प्रवेश योग जो लक्षित छात्र हैं इसकी जानकारी दर्ज करेंगे। दूसरा जो ऑप्शन है शाला tyagi का, इस ऑप्शन से हम उन छात्रों की जानकारी दर्ज करेंगे जो शाला छोड़ चुके हैं किसी कारणवश। और तीसरा जो ऑप्शन है apraveshi का, इस ऑप्शन पर क्लिक करके हम ऐसे छात्रों की जानकारी दर्ज करते हैं जो आज तक, जिनकी उम्र हो चुकी है लेकिन आज तक शाला में प्रवेश नहीं लिया है, तो ऐसे छात्रों की जानकारी हम तीसरे ऑप्शन से दर्ज करते हैं। सपोज हमें नवप्रवेशी छात्र की जानकारी दर्ज करना है या फिर shala tyagi की करना है, तो हमें उस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम shala tyagi की करना चाह रहे हैं तो इस ऑप्शन पर क्लिक करें। इसके उपरांत हमें छात्र की जो समग्र आईडी है वो प्रविष्ट करना होगा दोनों ही कॉलम में। तो हम यहाँ पर छात्र की समग्र आईडी प्रविष्ट कर लेते हैं और इसके उपरांत यहाँ पर बच्चे की स्थिति आपको चुनना है। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो काफ़ी सारे ऑप्शन आएंगे। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है कि बच्चे से भेंट हुई है या नहीं हुई है, बच्चा जीवित है या नहीं है। तो जो भी कंडीशन है इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो जो भी ऑप्शन है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि छात्र दर्ज है लेकिन डुप्लीकेट आईडी के कारण वो आपके लक्ष्य वाली जो सूची है उसमें आ गया है, तो आप इस ऑप्शन को भी क्लिक कर सकते हैं कि बच्चे की समग्र आईडी डुप्लीकेट है। तो जो भी वस्तु स्थिति हो वो ऑप्शन आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें। सपोज हम पहला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं कि बच्चे से भेंट हुई प्रवेश हेतु लक्षित, तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके उपरांत एक बार और हमें ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। जो ऑप्शन हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया है पुनः हमें उसकी स्थिति यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना होगा। तो हम फिर से स्थिति सेलेक्ट करते हैं और आगे जाए पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम आगे जाए पर क्लिक करेंगे तो छात्र की डिटेल ओपन हो जाएगी। अब इसमें एक नया ऑप्शन ऐड किया है जो कि लास्ट ईयर नहीं था। इसमें परिवार के सदस्यों का जो साक्षरता स्तर है वो भी पूछा गया है। जितने भी सदस्य होंगे इस फैमिली आईडी में उन सभी के भी नाम आएंगे और इनमें प्रत्येक का जो साक्षरता स्तर है वो आपको चुनना होगा इस चुने वाले ऑप्शन पर क्लिक करके। इसमें आप देखेंगे कि स्नातकोत्तर तक का जो शैक्षणिक स्तर है वो दिया गया है। साथ ही इसमें एक ऑप्शन और दिया गया है कि जीवित नहीं है या फिर साथ में नहीं है। तो यदि जीवित ना हो या फिर साथ में ना रहते हो तो इस ऑप्शन का भी आप उपयोग कर सकते हैं, या फिर शैक्षणिक स्तर के लिए काफ़ी सारे ऑप्शन इसमें दिए गए हैं। तो प्रत्येक सदस्य का आपको यहाँ पर जो स्तर है वो चुनना होगा। जैसे हम यहाँ पर एक स्तर चुन लेते हैं, असाक्षर है, मान के चलते हैं असाक्षर है, इस ऑप्शन को हमने सेलेक्ट किया। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि सभी सदस्यों को आपको स्तर चुन लेना है। आगे और देखेंगे कि इसमें कुछ और प्रश्न पूछे गए हैं कि क्या बच्चा पूर्व से कहीं प्रवेशित है, यदि प्रवेशित हो तो हाँ पर क्लिक कर दें और नहीं हो तो नहीं पर भी कर सकते हैं। अगला जो इसमें पूछा गया है कि बच्चे का प्रवेश शाला में क्यों नहीं हुआ। अब यहाँ पर क्लिक करके आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं कि इसके कारण दिए गए हैं कि किस कारण से जो छात्र है उसका प्रवेश नहीं हुआ है, क्या बाल विवाह हो गया है या फिर विकलांगता या फिर लंबी बीमारी के कारण या फिर अन्य और कोई कारण हो तो वो इसमें दिए गए हैं। तो इनमें से कोई एक कारण आपको चुनना होगा, या फिर इनमें जो कारण दिए गए हैं वो कारण ना हो, कोई अन्य कारण हो तो आपको अन्य कारण पर सेलेक्ट करना है। इसके उपरांत आपको कारण बताना होगा। जैसे हमने इसमें अन्य कारण सेलेक्ट कर लिया तो यहाँ पर लास्ट में आपको जो है बच्चे की टिप्पणी जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक करके अन्य कारण दर्शाना होगा। साथ ही इसमें हम देखेंगे कि अन्य जो क्वेश्चन इसमें दिया गया है कि बच्चे का प्रवेश शाला में करना चाहते हैं, हाँ या नहीं, अगला जो दिया गया है, अगर प्रवेश नहीं चाहते हैं तो कारण, यदि प्रवेश नहीं चाह रहे हैं तो अब यहाँ पर कारण हमें देना होगा। अब इसमें भी काफ़ी सारे कारण दिए गए हैं, अन्य कारण भी दिया गया है, तो जो भी सुटेबल कारण हो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके उपरांत हम देखेंगे कि किससे भेंट हुई है आपकी, भेंटकर्ता का नाम लिखना है, भेंटकर्ता का मोबाइल नंबर लिखना है, साथ में आपको बच्चे के साथ सूचना देने वाले का जो संबंध है वो बताना होगा। तो यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे, जैसे माता पिता का संबंध है, स्कूल शिक्षक का संबंध है, रिश्तेदार का है, पड़ोसी का है या फिर अन्य कोई संबंध है। तो कोई एक संबंध आपको सेलेक्ट करना होगा और लास्ट में आपको बच्चे का फोटोग्राफ्स, फोटो लेने के लिए कैमरा आइकॉन पर क्लिक करें, यहाँ पर क्लिक करके फोटोग्राफ्स लेना है। बच्चे की फोटो या बच्चा उपलब्ध न होने की स्थिति में सूचना देने वाले की फोटो लें। अब यहाँ पर क्लिक करके हमें फ़ोटो लेना होगा और जब हमने फ़ोटो ले लिया, टिप्पणी लिख दिया, इसके उपरांत जानकारी दर्ज करें। जैसे हम जानकारी दर्ज करने पर क्लिक कर देंगे तो संबंधित छात्र की जो डिटेल है वो ऑनलाइन शाला प्रवेश ऐप में दर्ज हो जाएगी, जिसकी जानकारी ऑनलाइन आप शिक्षा पोर्टल पर भी चेक कर सकते हैं। साथ ही इसमें एक बात और बताना चाहेंगे कि जो नवप्रवेशी छात्र है या फिर अप्रवेशी या फिर shala tyagi छात्र है, इसकी सूची आपको वरिष्ठ कार्यालय से भी मिल जाएगी। ये थी शाला प्रवेश ऐप में सर्वे करने संबंधी एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।